नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर मैं आज इस नए वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूं। और दोस्तों आज का जो वीडियो होने वाला वो है आपका उत्तर प्रदेश शिक्षक संविदा भर्ती 2022 का जो एक आपका नोटिफिकेशन जो है जारी किया गया है भर्ती से रिलेटेड। यहाँ पे लगभग 1000 कुछ पद हैं। तो इस वैकेंसी के बारे में आज बात करेंगे, क्या ये वैकेंसी fake है या real, यानी कि ये आपकी जो भर्ती है वो सही है या गलत। तो दोस्तों इससे पहले भी हमने इस भर्ती के बारे में वीडियो बनाया था। तो यहाँ पे दोस्तों इस बात के लिए बार बार जो है कमेंट आने लगे थे कि ये भर्ती आपकी fake है, fake है। तो दोस्तों जैसा कि आप पिछला वीडियो जो लोग देखे होंगे, जो प्रथम दृष्टि देखने से तो ये नहीं लग रहा था कि ये वैकेंसी fake है। तो जब ये बार बार कई लोग कहने लगे कि यहाँ पे ये भर्ती fake है सर, इसका पता लगाइए आप। तो यहाँ पे देखिए ये हमारी जिम्मेदारी बन गई, क्योंकि आप लोग क्या है, आप हमारी एक फैमिली है, आप हम पे ट्रस्ट करते हैं। अगर आप हम पे भरोसा कर रहे हैं तो हमारी जिम्मेदारी है कि आपको ऐसी कोई जानकारी शेयर न की जाए जिससे आपका नुकसान हो। क्योंकि यहाँ पे भर्ती पे जो आपका वो रखी गई है फीस, वो साढ़े चार सौ, साढ़े तीन सौ, ढाई सौ इस तरह से रखी गई है। तो यहाँ पे देखिए हम लोग क्या है, हम लोग सजेस्ट करते हैं, तो अगर गलत है तब भी गाली खाते हैं, सही है तब भी गाली खाते हैं। पूछिए कैसे, जैसे ये भर्ती गलत निकल गई तो जो लोग इस नोटिफिकेशन को देख के फॉर्म भरते वो गाली दे देंगे बाद में। अगर यही भर्ती में भी ऐसा हो गया कि ये भर्ती सही निकल गई, सही निकल गई और हमने बताया कि ये भर्ती गलत है, तब भी जो फॉर्म नहीं भर पाए होंगे हमारी वजह से वो भी गाली देंगे। यानी कि ना हम घर के होते हैं ना घाट के होते हैं। लेकिन कोई बात नहीं, यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं तो थोड़ा सा इस स्पेस पे, इस स्तर पे काम करते हैं तो कुछ जो है हम लोगों का जो माइंड है, जो कॉन्सेप्ट है, उससे क्लियर हो जाता है कि ये भर्ती वास्तव में सही है या गलत है। प्रथम दृष्टिगत अगर आप देखेंगे पिछले वीडियो एक बार आप ज़रूर देखिएगा कि जिस हिसाब से यहाँ पे आपका इसकी वेबसाइट बनाई गई है और वेबसाइट में जब आप इंटर करेंगे प्रॉपर पीडीएफ यहाँ पे जो है आपको मिल जाएगा, सभी वैकेंसी होगा, फॉर्म कैसे भरना है प्रॉपर यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे हमें भी कहीं से नहीं लग रहा था कि ये भर्ती fake है, लेकिन यहाँ पे जब बहुत ज़्यादा ये कमेंट आए कि ये भर्ती fake है तो हमने सोचा, तो हमने इसके लिए दो तीन प्रोसेस अपनाए। पहला ये कि उस पर जो आपको व्हाट्सअप नंबर दिया है, मेल नंबर दिया है, मैं अभी दिखाऊंगा। मैंने उनको व्हाट्सअप किया, तो जब व्हाट्सअप किया तो यहाँ पर आप देखते हैं कि कोई क्या रिप्लाई आता है, तो ये आपको मैं दिखा रहा हूँ, देखिए। और दोस्तों यहाँ पे जो आपको नोटिफिकेशन में नंबर दिया वो ये नंबर ये है, और यहाँ पे देखिए लगाया गया है ई ई नेशनल एजुकेशन मिशन का जो है लोगो लगाया गया। हमने यहाँ पे मैसेज किया हेलो सर, तो उधर से ऑटोमेटिक यहाँ पे देखिए एक आपका मैसेज आया, यह भर्ती ई नेशनल एजुकेशन मिशन संस्था द्वारा निकाली गई है, संविदा शिक्षक अंतिम दिनांक 25 अक्टूबर 2022 तक, महत्वपूर्ण लिंक। यहाँ पे देखिए ऑफिशियल वेबसाइट के लिए लिंक दिया है, आवेदन करने के लिए लिंक दिया है, शिक्षक ऑनलाइन यहाँ पे देखिए लिंक दिया है। संविदा शिक्षक में चयनित होने के उपरांत सभी उपकरण संस्था प्रदान करेगी, संपर्क करें। यहाँ पे टोल फ्री नंबर दिया हुआ ये नहीं लग रहा है। मेल किया, यहाँ पे कोई रिप्लाई नहीं आया। और यहाँ पे हमने एसएमएस किया, सर मेरा क्वेश्चन है कि टीजीटी पोस्ट के लिए क्वालिफिकेशन क्या चाहिए। मैंने कहा शायद कुछ तो रिप्लाई आए, लेकिन अभी तक इस पर कोई रिप्लाई नहीं आया। इसका मतलब ये है कि टोटली क्या है, fake है। एक प्रूफ मैंने आपको ये दिखा दिया। अभी देखिए दूसरा मैं आपको दिखाता हूँ, चलिए आइए दोस्तों। उसके बाद मैंने जो उस पर नंबर दिया हुआ उस पर कॉल किया तो उस पर नंबर नहीं लग रहा है, यानी कि वो ऑटोमेटिक डिस्कनेक्ट हो जो जा रहा है, कोई कॉल उस नंबर पर नहीं लग रही है। तो दोस्तों देखिए Twitter अकाउंट हम आपको अपना बता दें, मनोज पटेल दो सौ सत्तानवे। यहाँ पे देखिए हमने जो ट्वीट किया है वो है at the rate UP government, कृपया बेरोजगार युवाओं को फर्जीवाड़े से बचाएं, ये वैकेंसी fake है या real. उत्तर प्रदेश शिक्षक संविदा भर्ती का नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसको देखकर यह प्रतीत होता है कि यह फर्जी है। उत्तर प्रदेश योगी सरकार वैकेंसी को संज्ञान में ले, अगर गलत है तो यहाँ पे एनजीओ के खिलाफ उचित कार्रवाई करे। यहाँ पे देखिए हमने इसका जो है पूरा डिटेल डाला हुआ है, आप ध्यान से देखिए। यहाँ पे जो नोटिफिकेशन है दोस्तों ये डाला हुआ है हमने, ये भी हमने डाल दिया है। और ये दोस्तों आप नोटिफिकेशन देखिए, ये मैंने नीचे डाल दिया है और इस तरह से पूरी वेबसाइट डाल दिया, लेकिन यहाँ पे मामला भी हाईलाइट नहीं हो गया। तो मैं दोस्तों चाहूँगा कि आप इसको रीट्वीट करें ताकि ये मामला हाईलाइट हो। देखिए एक तो ट्वीट मैंने किया, फिर मैंने यहाँ पे दोबारा ट्वीट किया, ध्यान से देखिए, ये फिर से मैंने एक बार इनको जो है ट्वीट किया, एक बार ये मैंने फिर देखो दोबारा, मैं बार बार रीट्वीट कर रहा हूँ ताकि इस पर ध्यान दें। तो चलिए एक बार और दिखाता हूँ। यहाँ पे देखिए एक मैं एक और दिखा देता हूँ। मैं दो से तीन बार यहाँ पे रीट्वीट कर चुका हूँ, लेकिन अभी तक कोई रिप्लाई नहीं आया। फिर देखिए यहाँ पे एक बार मैंने क्या रीट्वीट किया ये भी मैं आपको दिखा दूँ। यहाँ पे देखिए एक ये आपका ट्वीट ट्वीट हो गया, ठीक है, एक आपका ये ट्वीट हो गया, ठीक है, और एक आपका ये ट्वीट हो गया। तो यहाँ पे देखिए इस ट्वीट में देखिए आप, मैंने यहाँ पे आज तक वाले न्यूज़ वाले जो उनको मैंने ट्वीट किया, अमित शाह को मैंने लिया इसमें, ठीक है, साइबर दोस्त को लिया मैंने यहाँ पे, at the rate DGP UP police को लिया, डिफेंस मिनिस्टर इंडिया यहाँ पे मिनिस्टर इंडिया को लिया, पीएम, पीएम मोदी को लिया, बीसीसी hindi को लिया। मैंने सभी को टैग किया है कि इस पे कोई ध्यान दे, लेकिन अभी तक यहाँ पे कुछ भी ऐसा रिप्लाई नहीं आया है। इसका मतलब है कि मामला हाईलाइट नहीं हो। पर दोस्तों यूनिटी बहुत ज़रूरी है, अगर आप लोग साथ देंगे तो यहाँ पे क्लियर हो पाएगा। तो आप लोग क्या करिए कि मेरे Twitter अकाउंट में आइए और रीट्वीट करिए, बार बार रीट्वीट करिए, मामला को हाईलाइट करिए ताकि इस पर जो है गवर्नमेंट ध्यान दे और जो फर्जी ये एनजीओ वाले ऐसी जो वैकेंसी निकाल रहे हैं वो क्लियर हो पाए कि फर्जी है या जो है real. ठीक है दोस्तों। दूसरी बात यह कि हमने इसको जो है इस वैकेंसी को लेकर ट्वीट किया है, तो ट्वीट हमने जो है उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट को किया है ना, पीएम मोदी सर को किया हमने, और जो है यूपी पुलिस को किया हमने, और यहाँ पे आज तक न्यूज़ को किया, एबीपी न्यूज़ को किया, सभी को मैंने ट्वीट किया कि यहाँ पे कुछ इस पे जो है बात को वायरल किया जाए, इसको नोटिफिकेशन को वायरल किया जाए और इस शायद इस दृष्टिगत पता लग पाए कि ये भर्ती fake या real, तो वहाँ पे भी कोई रिप्लाई कहीं से नहीं आया। तो यानी कि यहाँ पे ये समझ में आ गया। और जो व्हाट्सएप पे रिप्लाई आई यानी कि वो ऑटोमेटेड है। यहाँ पे दोस्तों व्हाट्सएप पे अगर कोई एसएमएस करता है तो एक जो है उस पर व्हाट्सएप के अंदर फैसिलिटी है कि कोई आपको व्हाट्सएप करेगा तो आप ऑनलाइन हो चाहे ना हो, ऑटोमेटिक एसएमएस चला जाता है। तो वो सारी चीज़ें मैं अभी आपको दिखाऊंगा। तो दोस्तों इससे क्लियर हो पाया कि ये भर्ती हमारे हिसाब से दोस्तों टोटली fake है। तो जो भी जो भी भाई बहन हमारे दोस्त यहाँ पे फॉर्म भरने की सोच रहे थे वो फॉर्म को ना भरें। अगर आपको फिर भी लगता है, एक बार आप देख लीजिए, अगर आपको फिर भी लगता है कि वैकेंसी सही है तो आप भर सकते हैं। मेरे हिसाब से ये जो है आपकी वैकेंसी पूरी तरह फर्जी लग रही है। हमने जिस हिसाब से पता लगाया तो हमें यही लगा, क्योंकि यहाँ पे कोई कॉन्टैक्ट नहीं हो रहा है, कोई मेल से रिप्लाई नहीं आ रहा है, सिर्फ दिखा दिया गया है फॉर्म भर दीजिए, पैसा जमा कर दीजिए। और एक बात इसमें और हमको गड़बड़ लगी कि इसका जो पेपर है वो घर बैठे आपको देना है, तो यहाँ पे पूरी तरह से डाउट हो गया। दूसरी बात यह कि जो इसका ऑफिस है वो राजस्थान दिखा रहा है, हमने ये भी ट्रैक किया तो राजस्थान पे इसका ऑफिस है और उत्तर प्रदेश की संविदा भर्ती निकाली जा रही है। और यहाँ पे उत्तर उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट को या तो पता नहीं है या वो अभी ध्यान नहीं दे रही है। तो यहाँ पे हमने जो है अपील भी की है कि अगर ये भर्ती जिस एनजीओ के द्वारा निकाली गई है, अगर ये फर्जी है तो इस पर कार्रवाई होनी चाहिए। ये हम जो है आपके उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को हमने टैग किया है कि इस पे इसको जो है ध्यान दें, इस पे ये ऐसी वैकेंसी एनजीओ के द्वारा निकाली जा रही है, तो अगर real है तो इस पे जो है बता दिया जाए तो real है तो बच्चे यहाँ पे फॉर्म भरें, और अगर real नहीं है तो ऐसे एनजीओ के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जानी चाहिए, क्योंकि यहाँ पे बेरोजगारी का फ़ायदा उठा के ऐसे एनजीओ वाले यहाँ पे लूट मचाए हुए हैं और यहाँ पे बेरोजगार फंसते जा रहे हैं। हम लोग का दोस्तों क्या है, हम लोग क्या है न्यूज़ आप लोगों तक पहुँचाते हैं। देखिए सौ में सौ परसेंट एक्यूरेसी कभी नहीं हो सकती, यहाँ तक कि आपका जो कंप्यूटर होता है उसकी भी एक्यूरेसी सौ में सौ परसेंट नहीं होती, यानी कि nine ninety nine point nine percent होती है, हंड्रेड परसेंट कभी नहीं होती है। तो हम तो इंसान हैं, कोशिश करते हैं हम हंड्रेड परसेंट, लेकिन ऊपर नीचे एक परसेंट में गलतियां हो जाती हैं, मिस्टेक हो जाती हैं। तो कुछ अपना भी आप लोग कॉमन सेंस लगाएं। हम लोग कोशिश करते हैं कि कोई गलत इन्फॉर्मेशन रिलीज ना हो कि इससे जो है नुकसान हो, क्योंकि उससे हमें कोई फ़ायदा तो है नहीं, नुकसान हो जाएगा सभी का, तो लोगों का भरोसा टूटेगा हम पे। तो दोस्तों यहाँ पे हमने पूरा कंक्लूजन निष्कर्ष निकाला कि ये भर्ती हमारे हिसाब से दोस्तों fake है, पूरी तरह से fake है। आप लोग इस पर फॉर्म अप्लाई ना करें। हम लोग कोशिश कर रहे हैं फिर से रीट्वीट करेंगे, आप लोग थोड़ा सा मेरा सहयोग करिए, मेरे Twitter अकाउंट पे चले जाइए, आप जो है लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, रीट्वीट कराइए ताकि इसके खिलाफ हम क्या कानूनी कार्रवाई करवा सकते, ऐसे एनजीओ के खिलाफ हम कार्रवाई करवा सके, ताकि दोबारा से किसी प्रकार की जो गलत नोटिफिकेशन निकाल रहे हैं कमाई की वजह से वो ना हो पाए और हमारे दोस्त भाई और हम लोग जो फंस जा रहे हैं इस तरह से वो ना फंसे। तो दोस्तों अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल की घंटी को ऑन कर लीजिए, क्योंकि हम आपके लिए हम ऐसे ऐसे यूजफुल कंटेंट अपने वीडियो पे लेके आते रहते हैं। अब इस वीडियो को यहीं समाप्त करेंगे। जय हिंद, जय भारत।